Welcome to Shreeji food मैं हूँ मनीषा ठक्कर। आज हम बनाएँगे मिक्सर का इस्तेमाल किए बिना ही बहुत ही टेस्टी टमाटर की चटनी, जिसे आप रोटी, paratha, पूरी या थेपला किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। टमाटर की चटनी बनाने के लिए दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, जिसे पहले ही धो के साफ कर लेना है और फिर टमाटर की पीछे की साइड इस तरह से हम कट लगा देंगे। तो दोनों टमाटर को इस तरह से पीछे से कट लगा दे, उसके बाद एक बर्तन में पानी गर्म करने के लिए रखेंगे और जो टमाटर हमने कट करके रखे हैं वो इसमें डालेंगे। फिर इसे मीडियम आंच पर हमें तीन से चार मिनट तक या फिर टमाटर इस तरह से सॉफ्ट हो जाए तब तक उबालना है। टमाटर सॉफ्ट हो जाए तब हम गैस बंद कर देंगे और इसे नीचे उतार कर ठंडा होने देंगे। जब टमाटर ठंडे हो जाए तब हम इसे छिलके तैयार कर लेंगे। टमाटर को हमने बॉईल करके इस्तेमाल किया है, इसलिए इस तरह से इसका छिलका आसानी से उतर जाएगा। तो टमाटर को छिलके साफ कर ले, फिर दो मीडियम तीखी मिर्ची लेंगे और उसे बारीक चॉप कर लेंगे। मिर्ची की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। फिर जो टमाटर हमने बॉईल करके रखा है उसे भी हम चॉप कर लेंगे, इसे बारीक चॉप नहीं करना है। तो दोनों टमाटर को मैंने इस तरह से चॉप कर लिया है। अभी जो मेज़रमेंट लिया उससे एक कटोरी चटनी बनकर तैयार होगी। फिर एक फ्राई पैन या कढ़ाई लेंगे और उसमें दो छोटे चम्मच देसी घी गरम करने के लिए रखेंगे। आप चाहे तो घी के बदले तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन घी में इस चटनी का टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगता है, तो आप एक बार घी में ये चटनी बनाकर ज़रूर ट्राई करें। घी जब गर्म हो जाए तब हम इसमें आधा चम्मच राई डालेंगे। राई चटक जाए तब गैस की आंच धीमी करके इसमें थोड़ा सा जीरा डालें। फिर जो मिर्ची हमने चॉप करके रखी है वो डालेंगे और आठ से दस मीठे नीम के पत्ते डालकर इसे थोड़ा सौते कर ले। फिर तड़के में ही हम थोड़ी सी हल्दी डालेंगे और इसे भी मिक्स कर लेंगे। जो लोग लहसुन खाते हैं वो लहसुन भी इसमें डाल सकते हैं। तो ये तड़का तैयार हो गया है। जो टमाटर हमने चॉप करके रखे हैं वो इसमें डालेंगे। टमाटर को थोड़ा मिक्स कर ले, फिर इसमें मसाले करेंगे। तो सबसे पहले स्वाद अनुसार नमक डालें, दो चम्मच चीनी या फिर गुड़ डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर डालकर इसे मिक्स कर लेंगे। मसाला जब मिक्स हो जाए उसके बाद इसके ऊपर ढक्कन लगा दे और इसे मीडियम आंच पर एक मिनट के लिए पकने दे। एक मिनट के बाद आप देख सकते हैं जो घी हमने इस्तेमाल किया था वो इस तरह से ऊपर आ गया है। अब गैस की आंच धीमी कर दे और इसमें थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया डाले और धनिया डालने के बाद हम इसे मिक्स कर लेंगे और इसे खुला ही 10 से 20 सेकंड के लिए पकने देंगे। अब हमारी टमाटर की चटनी बनकर तैयार है। गैस बंद करके इसे कटोरी में निकाल लेंगे। बनाई हुई चटनी को आप बाहर दो दिन तक और अगर फ्रिज में रखते हैं तो 10 से 15 दिन तक स्टोर कर सकते हैं। तो आप भी इस तरह से ये टमाटर की चटनी बनाकर ज़रूर ट्राई करें। आपके घर में सभी को ये बहुत ही पसंद आएगी। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी।